नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अविनाश शर्मा और आपका स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल +tive builder में। तो देखिए दोस्तों, जब कभी भी आप अपना घर बनाते हैं तो सबसे पहला काम जो रहता है वो रहता है कॉलम का। जब भी कॉलम्स कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं तो उसमें कितना आपको steel डालना है उसके बारे में आज की वीडियो। तो देखिए दोस्तों, पहले ये जो building बनाई जा रही थी वो है जी प्लस थ्री building. ये ग्राउंड फ्लोर के साथ उसके ऊपर तीन फ्लोर हैं तो उसे जी प्लस थ्री building कहते हैं। अगर ग्राउंड फ्लोर के ऊपर चार फ्लोर होंगे तो उसे जी प्लस फोर building कहेंगे। तो यहाँ पे जो building आप देख रहे हो वो बनेगी जी प्लस थ्री building. अभी इसका कंस्ट्रक्शन का काम बाकी है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने आज की वीडियो में इस घर को जो है वो आपको दिखाया है। तो ये building जो है वो ग्राउंड फ्लोर के साथ तीन मंजिल ऊपर जाएगी। Ground floor, first floor, second floor, third floor. तो टोटल फ्लोर चार हो गए और इसे हम कहेंगे जी प्लस थ्री building. तो इसमें जो हमने कॉलम में जो सरिया प्रोवाइड किया है वो कॉलम टू कॉलम डिस्टेंस देखकर भी प्रोवाइड किया है। देखिए, डिपेंड ये नहीं करता कि आपकी मंजिल कितनी होंगी, आपके कितने फ्लोर होंगे, डिपेंड ये भी क्या करता है कि कॉलम टू कॉलम डिस्टेंस क्या रहेगा। तो यहाँ पे जो कॉलम टू कॉलम डिस्टेंस है वो मैक्सिमम जो है वो चौदह फीट है। जब आपके घर का कॉलम टू कॉलम डिस्टेंस चौदह फीट है या फिर चौदह फीट से कम है, उस केस में हम जो है वो कॉलम में इतना सरिया प्रोवाइड करेंगे। वीडियो में देख रहे हैं, जैसा कि मैं आपको बताऊंगा कि कितने MM की बार जो यहाँ पे यूज़ की गई है। छः बार यहाँ पे यूज़ की गई है, यहाँ पे सिक्स बार यूज़ की गई है, जिसमें चार बार जो है वो सोलह MM की हैं और दो बार जो है इसमें बारह MM की हैं। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। ये बार जो है कॉर्नर पॉइंट वाली सोलह MM की है, सोलह MM की बार, फिर उसके बाद बारह MM की बार, फिर यहाँ पे सोलह MM की बार, फिर दूसरी तरफ सोलह MM की बार, बारह MM की बार, फिर सोलह MM की बार। तो छः बार यहाँ पे दी गई हैं और छः बार जो हैं वो आपको किस तरह से प्रोवाइड करनी है वीडियो में बता दिया गया है। तो इसे एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी है कि जब भी आप इस अपने कंस्ट्रक्शन में जो कॉलम बनाते हैं तो उस समय जो है वो आपको जो है वो कॉलम की जो बार्स हैं जो ऊपर आई हुई हैं वो एक लाइन में नहीं काटनी है, एक बराबर नहीं काटनी है, उसे ऊपर नीचे काटना है। तो इसका फ़ायदा ये रहता है कि आपको जो है वो आपकी कंस्ट्रक्शन में जो आपका जॉइंट है वो एक जगह नहीं आता, तो इसलिए जो है वो कॉलम्स की बार को ऊपर नीचे रखा जाता है। तो ये बात भी आपको बहुत ध्यान में रखनी है जब भी आप अपनी कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो। तो ये वीडियो जो थी वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती है, तो वीडियो को पूरा देखें दोस्तों। मैं फिर से कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आपके लिए ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका एक्स्ट्रा steel नहीं लगेगा आपके घर में, ज़्यादा steel नहीं लगेगा और आपके बजट में घर बन जाएगा। क्योंकि कुछ लोग जो है वो ओवर steel प्रोवाइड कर देते हैं, ज़्यादा steel प्रोवाइड करते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं होती, और कुछ लोग बहुत ही कम steel प्रोवाइड कर देते हैं जिससे जो है वो बहुत सारी प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स क्रैक वगैरह आने की समस्या रहती है। तो ये जो steel है वो according to Indian standard code के हिसाब से सोल्व किया गया हुआ सोल्व की गई है स्ट्रक्चर एनालिसिस करके। तो इसलिए जो है वो आपको ये चीज़ें बताई जा रही हैं। यहाँ पे कॉलम में आप आपको बता दूं दोस्तों, जो आपकी स्टिरप्स बार है, जो आपके रिंग कहते हैं कुछ लोग, स्टिरप्स बार जो है वो उनके बीच का डिस्टेंस जिन्हें बीच में प्रोवाइड की जाती हैं आठ MM की होती हैं, आठ MM का सरिया उसमें यूज़ किया जाता है। और स्टिरप्स बार जो है वो उसके बीच का डिस्टेंस जो है वो होना चाहिए सेवन इंचज़। अब वीडियो में एक चीज़ आपको मैं फिर से बताऊंगा कि आपको ऊपर रिंग प्रोवाइड कर देना है एक। ये रिंग Slab डालने साथ प्रोवाइड करना होता है Slab डलते समय, ताकि steel जो ऊपर निकला हुआ है वो अपनी जगह से इधर उधर ना हो। वो जो है वो जैसे नाइन इंटू थर्टीन का कॉलम है, हमने यहाँ पे नौ बाई तेरह का कॉलम जो यूज़ किया है, तो नौ बाई तेरह का कॉलम ऊपर जाकर वो उसमें अगर Concrete में वो जैम हो जाएगी, बार आगे पीछे रह जाएगी, तो वो जो है वो उसमें डायमेंशन में चेंज हो जाएंगे। इसलिए हम रिंग प्रोवाइड कर देते हैं सभी कॉलम्स में ऊपर Slab डालने के साथ साथ हिले ना और वो अपनी जगह पे बने रहें, ताकि हम नेक्स्ट फ्लोर जब भी उसका काम लगवाएंगे वो काम करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो इसलिए आज की वीडियो यहीं तक थी दोस्तों।
हमारे YouTube channel Positive Builder को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहें। धन्यवाद।